दोस्तों, बिहार में फिर से नई भर्ती आई है। यह जो भर्ती है दोस्तों, परिचारी पोस्ट का भर्ती है। ऑफिस वाला जॉब है, बहुत ही अच्छा जॉब है। और सबसे खास बात ये देखिएगा दोस्तों, तो इसमें दसवीं पास पर ही सिलेक्शन होगा। अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो कैसे क्या फॉर्म फिलअप करना है सब कुछ आप लोगों को बताने वाले हैं। सैलरी कितना क्या मिलेगा, फॉर्म भरने के लिए योग्यता क्या है, कैसे क्या चयन होगा, मिनिमम एज कितना चाहिए, तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में देख लीजिए। और आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलेंगे और फॉर्म भरने की प्रक्रिया के बारे में भी साथ में बताएंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, फॉर्म भराना शुरू हो गया है। तेईस सितंबर फॉर्म भराने की तिथि है और लास्ट डेट देखिएगा तो इकतीस अक्टूबर 2022 है। तो लास्ट डेट से पहले आपको फॉर्म फिलअप कर लेना है। टेंथ पास पर ही भर्ती है, तो अगर आप टेंथ पास है तो बिल्कुल इस फॉर्म को भर दीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस के अंतर्गत ये भर्ती दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार पटना के क्षेत्रीय कार्यालय में कार्यालय परिचारी ऑफिस वाला जॉब है। ऑफिस यानी कार्यालय परिचारी के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु ये सीधी भर्ती है। सुयोग्य भारतीय नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो अगर आप अदर स्टेट से हैं तो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। अभ्यर्थियों का चयन हेतु कोटिवार उपलब्ध रिक्त पद निम्न रूपेण है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें महिलाओं को भी 35% आरक्षण दिया गया है। सैलरी की बात करें तो लेवल वन है। लेवल वन में कितना मिलता है सभी चीज़ों के बारे में आपको बता रहे हैं। यहाँ पर देखिएगा मैट्रिक समकक्ष एवं समकक्ष उत्तीर्ण, यानी मैट्रिक अगर आप पास है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बस इसमें टेंथ रखा गया है। और सीटों की संख्या के बारे में देखिएगा तो जनरल कैटेगरी में टोटल निन्यानवे सीट है, जिसमें से तैंतीस सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। आप देखिएगा तो इसमें सबसे खास यहाँ पर बेनिफिट होने वाला है फीमेल को, क्योंकि पैंतीस प्रतिशत सीट इसमें से रिजर्व किया गया है। इसके बाद देखिएगा ई डब्ल्यू एस में चौबीस सीट है, जिसमें से सात सीट फीमेल के लिए है और पिछड़ा वर्ग में जीरो सीट दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पर बीसी कैटेगरी से आते हैं तो आप तो फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन जनरल वाला सीट जो निन्यानवे है उसी के लिए आप एलिजिबल है। ईबीसी में भी अच्छा खासा सीट है, चालीस सीट है और यहाँ पर फीमेल का पंद्रह सीट रिजर्व किया गया है। इसके बाद देखिएगा एससी कैटेगरी में तो पैंसठ सीट है और यहाँ पर फीमेल के लिए पंद्रह सीट रिजर्व है, एसटी में दो सीट है, एक फीमेल के लिए रिजर्व है। बीसी फीमेल का आठ सीट अलग से रहता है तो आठ सीट यहाँ पर है और इकहत्तर फीमेल का सीट रिजर्व है। टोटल यहाँ पर सीटों की संख्या दो सौ अड़तीस है। तो ये इकहत्तर अलग से नहीं है, जो टोटल ऊपर वाला है उसी में से यहाँ पर नीचे में जो सीट दिया हो ये रिजर्व है। तो यहाँ पर बीसी कैटेगरी वालों के लिए थोड़ा निराशा है कि यहाँ पर एक भी सीट नहीं दिया गया है। तो अगर आप बीसी कैटेगरी साथ में फॉर्म भरिए, जनरल का जो निन्यानवे सीट है उसके लिए आप एलिजिबल है। बाकी जो यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी में जीरो सीट दिया हुआ है ये हो गया। इसके बाद फ्रीडम फाइटर के लिए भी पाँच सीट रिजर्व किया गया है। इस तरह से देखिएगा तो होता क्या है कि बहुत सारी भर्ती में ऐसा रहता है कि यहाँ पर दो सौ अड़तीस सीट है, नंबर ऑफ सीट कम रहने के कारण से यहाँ पर बीसी में जीरो दिया गया और ये रोस्टर पर डिपेंड करता है, तो रोस्टर में नहीं होगा इसलिए यहाँ पर जीरो दिया गया है। इसके बाद उपर्युक्त सभी रिक्तियाँ उपबंधित है और जो घट बढ़ सकते हैं। तो इसी तरह से विज्ञापन में लिखा हुआ रहता है कोई भी भर्ती आती है तो भर्तियों की संख्या में वृद्धि हो सकती है, तो वैसे होता नहीं है।
कभी भी कम नहीं किया जाता, हमेशा बढ़ाया ही जाता है, लेकिन इतना ही पद पर यह भर्ती रहने वाली है। शैक्षणिक योग्यता में देखिएगा तो अगर आप अंतिम तिथि तक, अंतिम तिथि जो है इकतीस अक्टूबर है, अगर आप दसवीं पास हो जाते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आरक्षण का लाभ तो बिहार के निवासियों को दिया जाएगा, इसमें आरक्षण का लाभ इन सभी चीज़ों के बारे में बताया गया है। अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो एस सी एस टी साथ है, बिहार सरकार से संबंधित जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र आपको देना पड़ेगा। और ये जो होना चाहिए यहाँ पर है, ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने के समय जाति प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र अभ्यर्थियों के पास होना अनिवार्य है। तो अगर आपके पास यहाँ पर होना चाहिए, नहीं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय बनाइएगा, अभी आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो अप्लाई कर दीजिए। वैसे एक महीने का टाइम है फॉर्म भरने का, पंद्रह दिन में बन जाता है। आप बी सी बी सी से आते हैं तो नॉन क्रीमिलियर, नॉन क्रीमिलियर जाति आवासीय आय के बाद बनता है। बी सी बी सी वालों को एन सी एल देना पड़ेगा, तो एन सी एल के बारे में यहाँ पर है और ये भी आपको ऑनलाइन आवेदन के समय आपके पास होना चाहिए, तो अप्लाई कर दीजिए, लास्ट डेट से पहले बन जाएगा। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तो आरक्षण का दावा करने के लिए अगर विवाहित महिला है तो उस कंडीशन में पिता के नाम एवं पता से होना चाहिए। ये हो गया। दिव्यांग अभ्यर्थियों को भी यहाँ पर लाभ दिया जाएगा, तो उसी सब के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। अब अन्य चीज़ों के बारे में देख लीजिए, तो यहाँ से आप उम्र सीमा के बारे में देख लीजिए। उम्र सीमा देखिएगा दोस्तों तो एक अगस्त 2022 से काउंट किया जा रहा है। डिग्री जो होना चाहिए टेंथ जो होना चाहिए फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तक, और यहाँ पर दसवीं जो मांगा जा रहा है एक अगस्त 2022 को, अगर उम्र सीमा में एक अगस्त 2022 है, अगर मिनिमम एज 18 साल कंप्लीट हुआ है और आप 18 साल कंप्लीट हो गया, अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। बस दो ही कंडीशन फॉर्म भरने के लिए है। अधिकतम आयु सीमा देखिएगा, जनरल कैटेगरी के लिए सैंतीस है, जनरल फीमेल के लिए चालीस है, बीसी बीसी में पुरुष महिला दोनों के लिए चालीस है, एससी एसटी में पुरुष महिला दोनों के लिए बयालीस साल है। ये हो गया उम्र सीमा के बारे में। अब चलिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ से ले चलते हैं। तो यहाँ पर आप विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग का ये ऑफिशियल वेबसाइट है और जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कीजिएगा, यहाँ पर आइएगा थोड़ा नीचे तो लेटेस्ट न्यूज़ सेक्शन में यहाँ पर देखिएगा कार्यालय परिचारी का अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया हुआ है। और यहाँ पर आप ये जो नीचे में है ये एडवर्टाइजमेंट है, तो यही एडवर्टाइजमेंट आप लोगों को विज्ञापन दिखाए हैं। तो चलिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन लिंक पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डीएसटी का ऑनलाइन वेबसाइट ओपन होगा। इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको ऑफिशियल है, इसी वेबसाइट से आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो फॉर्म का यहाँ पर लिंक है, click here to apply online. अगर आवेदन भर दीजिएगा तो अपना application status, registration number, date of birth से चेक कर सकते हैं, विज्ञापन यहाँ से देख सकते हैं। तो ये हो गया, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा फॉर्म का लिंक। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे पहला चरण है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो आपको यूजर आईडी और पासवर्ड मिलेगा। इसके बाद आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स, फ़ोटो, सिग्नेचर, ये सब चीज़ें आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो इसी सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर है। पहला रजिस्ट्रेशन है, फिर पर्सनल डिटेल्स है, फिर educational qualification, photo signature, certificate details और इसके बाद फाइनल सबमिट कीजिए। फॉर्म भरने की यह प्रक्रिया हो गया। यहाँ पर क्लिक here to registration पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के समय आपको बेसिक डिटेल्स, नाम, father's name, date of birth, ये सब चीज़ें देना पड़ेगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो अप्लाई पोस्ट में यहाँ पर कार्यालय परिचारी सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपना नाम, father's name, date of birth, email ID दीजिएगा तो ओटीपी ईमेल पे आएगा, वेरीफाई होने के लिए दीजिए। फिर मोबाइल दीजिएगा तो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। फिर जेंडर यहाँ पर स्टेट बिहार आपको देना है, कैटेगरी, ये सब चीज़ें, होम डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड में क्या नाम है, आधार नंबर, ये भी आधार नंबर हाँ यहाँ पर लगेगा इस फॉर्म में आपको। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा देना है, सबमिट करना है। और फॉर्म के लिए आवेदन फीस सब जानना चाह रहे होंगे आप, तो इस फॉर्म के लिए आवेदन का कोई भी फी नहीं रखा गया है। तो ये तो आप देख लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया के बारे में कैसे क्या था। अब चलिए अन्य चीज़ों के बारे में एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में देख लीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा पॉलिटेक्निक से संबंधित है। यदि विश्व बैंक पॉलिटेक्निक शिक्षा सुदृढ़ीकरण परियोजना के अंतर्गत अगर आप तीन वर्ष कार्य किए हैं तो यहाँ पर आपको वेटेज मिलेगा इन सभी चीज़ों के बारे में है और उम्र में भी छूट दस साल दिया जाएगा। चयन प्रक्रिया के बारे में देखिएगा तो अभ्यर्थियों को मैट्रिकुलेशन अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र में प्राप्त अंकों के प्रतिशत के आधार पर मेधा सूची तैयार की जाएगी। तो यहाँ पर ये हो गया। और यहाँ पर एक्सपीरियंस के लिए भी आपको मार्क्स मिलेगा। विश्व पॉलिटेक्निक शिक्षा सुदृढ़ीकरण परियोजना के अंतर्गत अगर आप पहले से ग्रुप डी स्टाफ में काम किए हैं तो अगर छः माह से ऊपर का है तो एक साल का आपको दिया जाएगा और इसके लिए पाँच अंक का आपको वेटेज मिलेगा और अधिकतम पाँच साल के लिए यहाँ पर आपको पच्चीस अंक का यहाँ पर दिया जाएगा। तो यहाँ पर सारा चीज़ों के बारे में बताया गया है। यदि तीन वर्ष कार्य किया गया है तो यहाँ पर उक्त अभ्यर्थी का मैट्रिकुलेशन समकक्ष में प्राप्त अंक साठ प्रतिशत है तो यहाँ पर तीन प्रतिशत कार्य अनुभव के आधार पर तिरसठ प्रतिशत का यहाँ पर दिया जाएगा। तो यहाँ पर यह है कि दोस्तों कि अगर आप इसमें किए हुए हैं तो एक साल के लिए आपको एक प्रतिशत का वेटेज मिल रहा है और अधिकतम पाँच साल के लिए पाँच प्रतिशत यानी पाँच अंक का वेटेज मिलेगा। देखिए इससे कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बस पाँच प्रतिशत है और ये बहुत कम ही लोग किए होंगे इस प्रोजेक्ट के थ्रू काम। और यहाँ पर ज़्यादातर जो सिलेक्शन होगा मैट्रिक लेवल में जिसका परसेंटेज मार्क्स अधिक है उसी का सबसे अधिक वेटेज उसी का है, यानी पंचानवे प्रतिशत का वेटेज है, बस इसमें पाँच का वेटेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि मैट्रिक में परसेंटेज मार्क्स के आधार पर तीन गुना अभ्यर्थियों को काउंसलिंग यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। और इसमें आपको फॉर्म का कोई भी फी नहीं देना है, तो अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर दीजिए, फॉर्म का फी भी नहीं है। और ये देखिएगा D S T dot Bihar dot G O V dot in, click here to apply online link पर आपको क्लिक करना है। इसमें सारा कुछ आपको फिलअप कीजिएगा, अपना नाम, father's name, date of birth, photo signature, qualification details, ये सब चीज़ें देख के फॉर्म आपको फिलअप करना है। फोटो सिग्नेचर भी अपलोड करना है। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर निर्देश के माध्यम से बताया गया है। शैक्षणिक योग्यता में मार्क्स आपको ये सब सी जी पी ए स्कोर आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करके ये सब चीज़ें आपको देना है। यहाँ पर ये हो गया। और प्रिंट का आपको आवेदन पत्र का प्रिंट भी निकाल करके रख लेना है। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी काउंसलिंग के लिए जाइएगा तो उस समय मांग आ जाएगा। और फॉर्म भरते समय आपको कुछ भी गलत जानकारी नहीं देना है। अंतिम तिथि देखिएगा तो इकतीस अक्टूबर तक है। फॉर्म भराना तेईस सितंबर यानी शुरू हो गया है और इकतीस अक्टूबर तक है। तो अगर आप दसवीं पास हो, मिनिमम एज अट्ठारह साल कंप्लीट हो गया है तो इस फॉर्म को भर दीजिए। सैलरी की बात करें दोस्तों तो ये लेवल वन का पोस्ट है और लेवल वन में जो बेसिक सैलरी होता है अट्ठारह हज़ार, तो इसमें हाउस रेंट, महंगाई भत्ता सब कुछ जुट करके आपको सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार सैलरी शुरू में मिलने वाला है। तो बहुत ही अच्छा जॉब है, ऑफिस वाला जॉब है। आप कहिएगा बहुत ज़्यादा प्रेशर ये सब आपको कुछ भी नहीं रहेगा। इसमें आपका सिलेक्शन कहाँ पर होगा तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत है, पॉलीटेक्निक कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, इन्हीं सब कॉलेज में आपका सिलेक्शन होगा। तो सारा कुछ यहाँ से आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया। और हम आप लोगों को इसी तरह सही जानकारी देते हैं। तो अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। बिहार से संबंधित कोई भी भर्ती आएगी तो सबसे पहले जानकारी आपको यहीं मिलने वाला है और ऑथेंटिक जानकारी मिलने वाला है। तो देर की इस बात की, फटाफट आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़ जाइए।